हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Electronic Study यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में आपके DElEd 3rd semester से जो गणित विषय को लेकर के हम बात कर रहे थे। तो ध्यान दीजिएगा, उसमें जो लघुगणक चैप्टर है आपका वो चल रहा था, यानी कि लॉग को लेकर के हम बात कर रहे थे। लॉग के बेस्ड पर आ, कुछ क्वेश्चंस भी इसके प्रीवियस वीडियो में हम बात कर चुके हैं। मैथमेटिक्स deled 3rd semester नाम की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हो इसके प्रीवियस वीडियोज़ को। तो लॉग पर ही आधारित लगभग 10 सवालों के बारे में आज हम पूरी तरीके से यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को मैं बता दूं कि आपका जो deled 3rd semester है, जो आपके आठों सब्जेक्ट हैं, उन सभी की पीडीएफ फाइल अवेलेबल हो गई है पूरी तरीके से। तो अगर आप उसको लेना चाह रहे हैं तो आप इस नंबर पर पूरी तरीके से आकर के कांटेक्ट कर सकते हैं, eight zero eight one seven four three seven three four ये नंबर है। इस पर कांटेक्ट करके आप वो पर्टिकुलर पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं, अभी तक जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में सवाल जो पूछे गए हैं सभी को सॉल्व करके बताया गया है वहाँ पे, ठीक है। तो आप जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स लगाते हो ना, या जो मैं पेपर्स करवाता था, अगर टाइम मिला तो मैं करवाऊंगा, अदरवाइज़ उन पीडीएफ फाइल में सभी का सॉल्यूशन मैंने दिया हुआ है। और साथ में आपके जो वेरी शॉर्ट हैं, आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, आपके जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस हैं, सभी को सॉल्व किया हुआ है। उसमें वन लाइनर कहने का है, बाकी सब कुछ उसमें आपका बताया गया है, ठीक है। और उसके बाद काफ़ी जो और अगर आप उसको लेते हैं पूरी तरीके से तो और भी जो सब्जेक्ट्स की पीडीएफ फाइल है यहाँ पर अलग से जो मैं पढ़ाता हूँ, ये सारी चीज़ें जैसे ये इस समय मैं पढ़ा रहा हूँ, इन सब की पीडीएफ भी मैं आपको वहाँ पर अवेलेबल करवा सकता हूँ। तो उस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके आ, बाकी चीज़ों प्रोसेस के बारे में आप जान सकते हैं। चलिए तो दोस्तों, कुछ एप्लीकेशंस को जानने से पहले यहाँ पर एप्लीकेशंस ऑफ Logarithm लिखा हुआ है, मतलब लघुगणक के अनुप्रयोग। यहाँ पर अनुप्रयोग का मतलब ये हुआ, कहीं कहीं आप कहते हो ना इन्वेस्टमेंट करते हो, कितना इतना ब्याज है, इतना चीज़ें, तो फिर आपका कितना कुछ पैसा लगेगा, वो सारी चीज़ें वहाँ पर भी लॉग का यूज़ हो रहा होता है, ठीक है। यहाँ पर आपके और सारे बाकी उससे पहले कुछ क्वेश्चन हैं, उनको हम जान लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला इसमें सवाल लिखा हुआ है कि 0.01 को घात के रूप में व्यक्त करके लघुगणक के रूप में लिखिए। देखिए, मैंने आपको कहा था आप लॉग तभी समझ पाओगे जब आपने इंडिसेस या जो घातांक है उसको अच्छे से समझा होगा, तभी आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि आएगा कि लॉग होता क्या है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसमें लिखा हुआ है पहले तो आप 0.01 को घात के रूप में लिखो, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है क्या लिखा है, ज़ीरो, सॉरी एक बार फिर से देख लेते हैं। यहाँ पे आपका क्या लिखा है, ये 0.01 करके, इसको आप ऐसे लिखिए, ये पॉइंट को हटाएंगे, देखिए पॉइंट के बाद दो डिजिट है ना, तो एक लिख करके दो डिजिट आगे बढ़ा दीजिए, कितना हो जाएगा आपका 1/100। यहाँ पर देखिए आपका 1/100 ही लिखा हुआ है, ठीक है। फिर आप 1/100 को क्या लिख सकते हो, 1/10 की पावर की होल पावर 2, भाई एक ही करना में एक हो गया, दस धाम सौ हो गया, बात वही है आपकी। अच्छा, आपसे अगर मैं बोलूँ 1/10 को कैसे लिखोगे, जो है 1/10 आपका है तो 10 की पावर माइनस वन, अगर 1/10 स्क्वायर है तो 10 की पावर क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। वही यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिएगा स्टेप बाय स्टेप मैं बताता चल रहा हूँ। तो टेन की power minus two equal to क्या हो जाएगा आपका घात, भाई घात के रूप में ही तो बोला था, देखिए घात के रूप में आ गया टेन की power minus two equal to point zero one, ये वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे ये कहा है इन्होंने कि अब दस की घात के रूप में लॉग, तो अब जब दस की घात के रूप में लॉग निकालोगे, क्योंकि यहाँ पर क्या है आपका बेस टेन है, देखिएगा बेस टेन है तो लॉग टेन, और ये वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी पॉइंट जीरो वन, और उसकी वैल्यू क्या दी हुई है ऊपर माइनस टू लिखा है, ये माइनस टू आ जाएगा, माइनस टू लिखा हुआ है, तो ये आपका log point zero one equal to minus two, ये आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। ध्यान दीजिएगा जब भी एग्जाम में, देखिए एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आपके बहुत ही कम या आपके जो रूल्स हैं उन्हीं से पूछे गए हैं, अगर पूछा जाएगा तो आपको लॉग टेबल वहाँ पर ज़रूर देंगे, ठीक है। दूसरे सवाल की भाई बात करते हैं, यहाँ पे लिखा है log x one thousand equal to three में x की वैल्यू होगी क्या। Log x one thousand equal to three आप लिख दीजिए। यहाँ पर क्या होगा आपको अच्छे तरीके से पता है, इसके पहले भी हम सवाल करवा चुके हैं। लॉग x आप जब वन थाउजेंड को लिखना होगा और किसके उसमें लिखना है यहाँ पर, चूँकि आप जब एक हज़ार को क्या लिख सकते हो, दस दहम्मा सौ दहम्मा एक हज़ार हो सकता है ना, तो टेन की पावर थ्री लिख सकते हो, इक्वल टू थ्री है। अब जब थ्री थ्री आपके बराबर हैं तो ध्यान दीजिएगा ये x to the power three हो जाएगा, क्या हो जाएगा x to the power three, और ये आपका टेन यहाँ पे आएगा तो टेन की पावर यहाँ पर, ये वाला x आपका यहाँ पे है इसके उसमें, तो ये क्या हो जाएगा आपका x की पावर थ्री हो जाएगा, और टेन आपका क्यूब लिखा ही हुआ है तो टेन क्यूब आप लिख दोगे, ठीक है। चूँकि यहाँ पर देखेंगे आप जब घातें आपके बराबर है उसमें है तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी दस आ जाएगी। आशा करते हैं कि ये पॉइंट भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तीसरा सवाल है उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे लिखा है टू की power minus four equal to one upon sixteen को लॉग के रूप में लिखिए, इसको लॉग के रूप में बोला है। Two to the power minus four equal to one upon sixteen, one upon sixteen, जी हाँ, अब जब आप यहाँ पर लॉग लगा दोगे तो भाई टू बेस है, आप देखिए बिल्कुल से परेशान इसमें मत हो जाइएगा, ये टू है, टू मतलब बेस है, तो ये आपका बेस में चला जाएगा तुरंत। वन अपॉन सिक्सटीन यहाँ आ जाएगा और इसकी वैल्यू कितनी लिखी हुई है माइनस फोर, ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आप अभी यहाँ पर करके आए थे, कहाँ पे था यहाँ पे, ठीक है, कि माइनस टू आंसर आ गया था। तो यहाँ पर भाई कितना हो जाएगा आपका आंसर माइनस फोर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें अगले सवाल की तरफ। चौथा क्वेश्चन लिखा है, इसको सॉल्व करना है log x plus five log y minus log z, इसको सॉल्व करना है। तो log x plus log y to the power five, आपको पता है log m to the power क्या होता है, क्या होता है m to the power n, n log m, वही लिखा हुआ है ना, तो n log m था उसको हम log m to the power n कर दिए यहाँ पे, माइनस लॉग z।
Log x plus log y to the power five, यहाँ पे क्या होता है, इसको क्या किया मैंने जो है साथ में हमने ले लिया कि लॉग x, चूँकि आपको पता है m into n equal to क्या होता है, log m n equal to log m plus log n, यही होता है ना। तो ऊपर आपका log x plus log y to the power five, m की जगह आपका x है, n की जगह y to the power five है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए भाई, उल्टा कर दीजिए वही चीज़ आपका, तो यहाँ पर ये चीज़ हो जाएगा। उसके बाद लॉग z आपका लिखा ही हुआ है, आपको पता होना चाहिए कि log m minus log n, ये होता है log m divided by log n। ये सारे रूल्स हैं, इसलिए मैं रूल्स को रिकॉल करवा रहा हूँ आप लोगों को, जिससे कि एक एक चीज़ें समझ में आए, ठीक है। काफ़ी लेंदी है, थोड़ा सा टफ लगता होगा समझना, लेकिन जब आप करेंगे बार बार और जो मैं बोल रहा हूँ एक एक शब्द अगर उसको लिखते चलोगे, ठीक है, मेरी आवाज़ क्लियर होगी आप लोगों को, तो आप जब लिखते चलोगे तो वहाँ पे सारी चीज़ें आपको समझ में आती रहेंगी। तो भाई इसका जो है फिर क्या हो जाएगा, log m by n, m की जगह आपका x y to the power five दिया है और एन की जगह जेड दिया हुआ है, आप रख दीजिए, आंसर आ गया आपका। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्न लॉग को लॉग जो है लॉग दिया है उसका पूर्णांश बताइए। देखिए पूर्णांश कैसे निकालते हैं, कैरेक्टरिस्टिक करके था, आपको मैंने पढ़ाया हुआ था पूर्णांश और अपूर्णांश मैंटिसा करके। लॉग फाइव, यहाँ संख्या पाँच में पूर्ण अंश या पूर्णांश एक अंक है। कितना अंक है आपका भाई, पूर्णांश आपसे पूछता है तो पूर्णांक कितना होगा पाँच में, एक। सोलह में कितना होगा, दो। बत्तीस में दो, एक एक एक, एक सौ ग्यारह में कितने हैं, तीन अंक हैं, बिल्कुल वैसा ही। तो जब एक है तो सूत्र जो पूर्णांश निकालते हैं वो निकालते हैं एन माइनस वन, मतलब ये पूर्णांश निकालने का एक आप जो है सूत्र में जान सकते हो, ये मान सकते हो। एन वह वैल्यू हो, वैल्यू होगी जो अंक निकल करके आता है कि कितना पूर्णांश है। तो वन था, वन माइनस वन आपका जीरो हो गया, ये आपका आंसर आ गया। दूसरा इसी में लिखा हुआ है लॉग फोर्टी फाइव लिखा है, तो संख्या फोर्टी फाइव में पूर्णांश इक्वल टू इक्वल टू कितना है आपका, दो अंक है। लॉग पूर्णांश कितना हो जाएगा, यानी कि लघुगणक पूर्णांश कितना होगा, एन माइनस वन होता है, एन की जगह दो रख दीजिए, माइनस वन कर दीजिए, आपको वन आंसर आ जाएगा। लॉग एट थ्री फोर आठ सौ चौंतीस दिया हुआ है, तो संख्या आठ सौ चौंतीस में जो पूर्णांश होगा वो तीन अंक होगा, ध्यान दीजिएगा। एक आ, तो ऐसे में क्या होगा, जितने अंक उतने पूर्णांश वहां पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इसका जो लघुगणकीय पूर्णांश आएगा n minus one equal to three minus one हो जाएगा आपका, ये भी टू आएगा। एक और अलग सा सवाल है ये थोड़ा सा, log point zero zero three four, इसमें कोई भी पूर्ण अंक आपको देख रहे होंगे आप नहीं है, क्योंकि दशमलव में दिया हुआ है, दशमलव के बाद दो शून्य लगा हुआ है। तो होता ये है कि जब दो शून्य है आपका, ध्यान दीजिएगा, ऐसे में आपका ये आंसर थ्री भी हो सकता है, जो जस्ट बाद आएगा शून्य के, थ्री होगा या माइनस थ्री दोनों होगा। तो इसका जो आप पूर्णांश निकालोगे ना, वो आपका क्या आएगा, थ्री आएगा या फिर माइनस थ्री आएगा, ऐसे उसमें, ठीक है। अब अगर आपका जो है यहाँ पर point zero zero two four होता तो माइनस टू आता या फिर प्लस टू आता, इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा पूरी तरीके से। उम्मीद करते हैं कि इतनी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। आगे बढ़ते हैं।
छः नंबर क्वेश्चन में दिया है fifteen into two the power eight divided by one into fifty nine को लॉग रीति से हल कीजिए, मतलब लॉग मेथड से पूरी तरीके से हल करना है। मान लीजिए x equal to fifteen into two to the power eight into one divide by one into fifty nine लिखा हुआ है। दोस्तों लॉग लगा दीजिए सब तरफ, लॉग एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, log fifteen plus log two to the power eight. आपको पता है, सूत्र लगाइए जल्दी से यहाँ पर, m इंटू एन क्या होता है आपका, m प्लस एन होता है, वही लगा दिया है भाई, ठीक है, लॉग एम प्लस एन। और जब आपका डिवीज़न में होता है तो क्या हो जाता है, माइनस में, तो लॉग वन माइनस लॉग फिफ्टीन हो जाएगा, सॉरी फिफ्टी नाइन हो जाएगा। आगे देखते हैं लॉग फिफ्टीन, यहाँ पर आते हैं, इसमें क्या है आपका log fifteen plus eight log two. अब यहाँ टू टू the power eight था, log m to the power n क्या होता है, एन लॉग एम, तो एन क्या है एट है, वो आगे आगे आपका आठ लॉग लॉग दो आ गया आपका ये, तो log fifteen plus eight log two minus log one minus log fifty nine, एक स्टेप बाय स्टेप किया हुआ है। अब यही चीज़ आपको जो है अगर ये सवाल दिया जाएगा तो वहाँ पर वो लॉग फिफ्टीन की वैल्यू देंगे, टेबल में सीधे सीधे लिखा हुआ होगा लॉग फिफ्टीन की वैल्यू, जैसे यहाँ पर one point one seven six one लिखा हुआ है। लॉग टू की वैल्यू आप लोग जुबानी आपको लोगों को रटा होता है कि पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो होता है, उसको रख देंगे, एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, लॉग फिफ्टी नाइन की वैल्यू भी टेबल में दी हुई होगी और वो वैल्यू आएगी one point seven seven zero nine. बस सॉल्व कर लीजिए इसको। आठ को आप पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो से जब मल्टीप्लाई करोगे two point four zero eight zero आएगा, बाकी जीरो तो आपका जीरो ही है। चलिए तो ये आएगा आपका one point eight one three two equal to log x, x ही तो आप माने थे। अब होता ये है जब आप उल्टा करते हो, आपको मैंने बताया था x equal to anti log अगर आप निकालोगे ना one point eight one three two का, आपका आंसर इसमें कहा था लॉग रीति से हल कीजिए, तो आपका आंसर यहीं पर आ गया है। अब आप इसका एंटी लॉग जब निकालोगे तो एंटी लॉग इसका कितना आएगा sixty five point zero four. Anti log वाली टेबल में वन पॉइंट एट वन की वैल्यू दी होगी। और दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई थी कि अगर आपका लॉग से जो आंसर आ रहा है और जब एंटी लॉग निकालोगे ना तो जो लॉग से जो आया है, जो लॉग आया है वही आपका आंसर होगा फिर वहाँ पे। मतलब ये लॉग एक्स की वैल्यू one point eight one three two कहाँ से आई है, fifteen into two to power eight divided by one into fifty nine से। जरा इसको सॉल्व करिए, पंद्रह गुणे दो की घात आठ divided by one into fifty nine, जब इसको आप जो है सॉल्व करोगे ना दोस्त तो आपका यही आंसर आएगा, ठीक है। तो एंटी लॉग आना आपका वही आंसर है sixty five point zero four zero eight के आसपास आएगा, तो आप सॉल्व करोगे तो वही आएगा आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसमें। सात नंबर सवाल है log two three x equal to minus two log x two plus log two x plus three, इसको सॉल्व करना है। एक स्टेप बाय स्टेप किया हुआ है, log m minus log n का फार्मूला लगा हुआ है, लगा दीजिएगा इसमें सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप देखने को मिलेंगी। अगर इसमें समझ में ना आए तो आप फिर से पूछ लीजिएगा, मैं इसको बता दूंगा, ठीक है।
Eight to the power x equal to one fifty six point eight लिखा हुआ है, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, लॉग एट, एट बेस में है आपका one fifty six point eight, इसकी वैल्यू आपको दी हुई होगी टेबल में, जब भी आपसे पूछेंगे तो two point four three zero nine आपका आंसर आ जाएगा। नाइन नंबर में है log a m to the power n का मान कितना होगा, तो एन लॉग एम, इसमें तो सीधे सीधे आपका सूत्र ही पूछ लिया था। और दस नंबर सवाल में दिया हुआ है log root eight divided by log eight, इसको सॉल्व करना है। तो log root eight divided by log eight, root eight को आप कैसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो ना, मतलब log m to the power n के फॉर्म में। अब m to the power n हो गया तो एन लॉग एम होता है, ऊपर ही लिखा हुआ है आपका आंसर, आ, मतलब सूत्र। One by two log eight divide by log eight, log eight log eight cancel हो गया, वन बाई टू आपका आंसर आ गया। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पर अभी तक जो भी चीज़ें मैंने बताई वो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। इनमें से कोई भी आपका सवाल है, कोई भी समस्या है, कोई भी दिक्कत है, आप कमेंट में पूछ सकते हो मुझसे। ये आपका वन लाइनर के लिए है, ध्यान रखिएगा सारे प्रीवियस ईयर पेपर आपके सॉल्व हैं इसमें पूरी तरीके से। जी हाँ, तो आप अगर कम टाइम है आपके लिए तो आपके लिए बहुत ही ये बेनिफिशियल होने वाला है, एक बार आप ज़रूर देखें। आपको इसका सैम्पल पेपर भी जब व्हाट्सएप पे मैं दे दिया करूँगा, सोलह पेजेस का है, आप पहले उसको एनालाइज कर सकते हैं, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस आप समझ सकते हैं। तो eight zero eight one seven four three seven three four पर आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे। लाइव क्लासेस आपकी साढ़े सात पी एम डेली होती हैं, आज भी होगी। हाजिर होते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। शुक्रिया तब तक के लिए।